नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मोटरॉइड्स में और आज हमारे साथ है Renault की MY 2022 Kiger. अब Kiger की बात की जाए तो ये काफ़ी सक्सेसफुल compact SUV है Renault की तरफ से और अपनी लॉन्च से फरवरी 2021 में आज तक Renault ने इसके 50,000 यूनिट्स सेल की है। अब इसमें ऐसा क्या खास है जो इसको इतना पॉपुलर बनाती है और 2022 के लिए क्या चेंजेस Renault ने की है इसे फ्रेश रखने के लिए, आज हम वही देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। अब पहले अगर फ्रंट की बात की जाए तो इसका डिज़ाइन एकदम सिमिलर है आपकी पहले की Kiger की तरह। आपकी स्ट्रॉन्ग बोनेट लाइंस जो आपको दिख रही है, Renault का जो एकदम बड़ा लोगो है वो भी सेम ही है। आपका क्रोम ग्रिल हो गया और जो एलईडी DRLs है स्लिम, वो अगेन सेम ही रहती है। आपकी जो tri beam LED headlight setup है वो आपको इधर नीचे देखने मिलेगी और अगर आप और नीचे जाएंगे आपको ये नया सिल्वर स्किड प्लेट देखने को मिलेगा। बाकी सब सेम ही रहता है इस चीज़ के अलावा और इसका जो फ्रंट फेस है वो काफ़ी इंपोजिंग एंड अटेंशन ग्रैबिंग है। अब अगर साइड में आ जाए तो अगेन आपकी जो ओवरऑल डिज़ाइन है वो एकदम सेम है और जो चेंजेस है वो काफ़ी छोटे हैं। जैसे कि आपके जो 16 इंच अलॉय व्हील्स है उनमें अब रेड व्हील कैप्स आते हैं। आप और पीछे आएंगे तो आपको एक टर्बो का डीकैल देखा जाएगा, ये सिर्फ टर्बो वेरिएंट्स में ही मिलता है और ओवरऑल बाकी सब सेम ही है। आपके जो सिल्वर रूफ रेल्स है, जो ब्लैक डोर हैंडल्स है आपके डुअल टोन वेरिएंट में, सब सेम है। अब अगर पीछे आए तो अगेन आपका फेमिलियर बूट है जो C shaped LED tail lamp है, सेम ही रहता है आपकी Kiger की बैजिंग। और जो रिवर्स कैमरा है वो काफ़ी स्मार्टली इन्होंने लोगों में इंटीग्रेट किया है। जो माइनर चेंज Renault ने पीछे किया है वो है ये एक क्रोम स्ट्रिप जो बूट पे लगा हुआ है। और अगर बूट की बात की जाए तो Kiger में आपको मिलेगा बेस्ट इन क्लास 405 लीटर्स का स्पेस। अब ये काफ़ी डीप है तो आपकी लोडिंग लिफ्ट काफ़ी हाई है, तो अगर कुछ हैवी सामान है तो उठाने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है आपको, बट ओवरऑल इसकी स्पेस काफ़ी अच्छी है अंदर। अब चलिए देखते हैं कि अंदर क्या चेंजेस किए Renault ने। तो अब अगर इंटीरियर्स की बात की जाए तो एक्सटीरियर्स की तरह इसका भी ओवरऑल लेआउट एंड जो डिज़ाइन है वो सिमिलर ही रहता है। आपकी जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो भी सेम ही है, जो डिसेंट है अपनी प्राइस के लिए। बाय the way आपका जो स्टीयरिंग व्हील है अगेन एक अच्छा फिनिश मिलता है ऊपर विथ रेड स्टिचिंग। आपके जो ऑडियो कंट्रोल्स है वो भी है सिमिलर, बट एक चीज़ नहीं है वो है क्रूज कंट्रोल के बटन्स जो Renault ने ऐड किया है नया। बाकी जो चेंजेस किए गए हैं वो है ये फ्लैश रेड ट्रीटमेंट जो आपकी डैशबोर्ड के ऊपर है। आपके जो सीट्स है वेल, उनमें अब एक क्विल्टेड फिनिश आता है जो आप देख सकते हैं एंड रेड स्टिचिंग भी नहीं है। एक और फीचर जो Kiger में अब स्टैंडर्ड आता है वो है P M two point five का कैबिन फिल्टर जो एसी से कनेक्टेड है, ये पहले सिर्फ हायर वेरिएंट्स में आता था, बट अब ये स्टैंडर्ड किया गया है। एक और फीचर जो Renault ने ऐड किया है वो है वायरलेस चार्जिंग। ये पहले एक एज एन एक्सेसरी अवेलेबल था, बट अब ये स्टैंडर्ड आता है टॉप एंड वेरिएंट में। एंड अगेन आपके जो क्रूज कंट्रोल है वो इधर से एक्टिवेट होता है एंड स्टीयरिंग से कंट्रोल होता है। ओवरऑल इंटीरियर सेम ही है, आपकी जो फीचर्स है पहले की तरह, जैसे कि आपका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल हो गया, आपका जो 8 इंच का टच स्क्रीन है वो पहले की तरह ही सिमिलर रहता है, काफ़ी स्लिक है, अच्छा है यूज़ करने में। और ये one of the very few cars है सेगमेंट में जिसमें wireless Android Auto and Apple CarPlay आता है। आपका जो 7 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी सेम ही है और काफ़ी क्रिस्प एंड अच्छा डिस्प्ले है। एंड आप अगर मोड्स चेंज करें तो इसका डिस्प्ले भी चेंज होता है। आपकी जो स्टोरेज स्पेसेस है वो भी सिमिलर ही है एंड Kiger काफ़ी प्रैक्टिकल है उसके मामले में। आपको एक डुअल ग्लव बॉक्स सेटअप मिला है जिसमें कूलिंग फंक्शन भी होता है। आपका फ़ोन रखने के लिए एंड आपकी की रखने के लिए ये स्पेस है। आपका जो सेंटर कंसोल है उसमें ये स्लाइडिंग ट्रे मिलती है जो काफ़ी डीप है और आपका जो आर्मरेस्ट है सेंटर वो भी इसी एरिया में ओपन अप होता है। अब चलिए देखते हैं कि बैक सीट में क्या स्टोरी है। अब बैक सीट में भी Kiger फेमिलियर ही रहती है और ये एक अच्छी बात है क्योंकि Kiger में काफ़ी अच्छी स्पेस है। आपका जो लेग रूम है काफ़ी अच्छा और एम्पल है, पीछे सीट्स के नीचे पैर रखने की भी जगह है इधर एंड आपका जो अंडर थाई सपोर्ट है वो भी ठीक ठाक है, not the best in the class. आपकी जो हेडरूम है वो भी एडिक्वेट है at least for people like me जो हैव एन एवरेज हाइट। और आपकी जो फीचर्स है वो आपका सेंटर आर्मरेस्ट है जिसमें एक फ़ोन होल्डर भी है और अटेंशन टू डिटेल Renault का इतना अच्छा है कि इन्होंने जो क्विल्टेड फिनिश है वो आर्मरेस्ट में भी दी है और आपको रेयर एसी वेंट्स भी मिलते हैं। अब एक चीज़ जो Renault को चेंज करनी थी वो थी कि इस 12 वी सॉकेट को एक यूएसबी पोर्ट बना दे। अब अगर ड्राइविंग की बात करें Kiger में तो आपको दो फेमिलियर इंजन मिलते हैं। एक है 1 litre 3 cylinder naturally aspirated engine, वो प्रोड्यूस करता है 72 horse power and 96 Nm of torque. अब वो इंजन है वो मोस्टली सिटी में जो ड्राइव करते हैं उनके लिए, बिकॉज उसके power figures of course 72 horse power काफ़ी कम है एंड उसमें मैनुअल एंड EMT का ऑप्शन भी आता है। जो बेटर आपको जो इंजन ऑप्शन मिलता है वो है ये 1 लीटर 3 सिलेंडर टर्बो इंजन। ये प्रोड्यूस करता है 100 horse power and 152 Nm of torque अपने CVT gear box के साथ एंड 160 Nm of torque अपने मैनुअल गियर बॉक्स के साथ। अब ये जो engine and CVT gear box का कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अच्छे से फाइन ट्यून किया गया है और जो गियर शिफ्ट्स है वो ऑफकोर्स जो CVT है वो उसकी वजह से काफ़ी स्मूथ है। हाँ, आपको मैनुअल मोड नहीं मिलता है इसके अंदर, बट एक एल मोड मिलता है जिसमें लोअर गियर्स आप यूज़ कर सकते हैं। uh, इसका जो इंजन है जो ऑफकोर्स 3 सिलेंडर यूनिट है तो थोड़े वाइब्रेशंस तो आपको फील होंगे, पर आपके जो डे टू डे ड्राइविंग है उसमें इतनी आवाज़ नहीं आती है एंड इंजन काफ़ी रिफाइंड है अपनी क्लास के लिए। इसके अंदर आपको ड्राइविंग मोड्स भी मिलते हैं, तो एक है नॉर्मल, एक है इको और एक है स्पोर्ट। एंड ये सिर्फ गिमिकी मोड्स नहीं है जिससे आपके सिर्फ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के मोड्स चेंज होते हैं, ये एक्चुअली डिफर करता है आपका कार के कैरेक्टरिस्टिक्स। तो इको मोड में आपका जो थ्रॉटल रिस्पॉन्स है बहुत काफ़ी कम हो जाता है, वो मोस्टली माइलेज एक्सट्रैक्ट करने के लिए। जो नॉर्मल मोड है वो अच्छा बैलेंस है आपकी स्पोर्ट्स एंड इको के बीच में, एंड इसका थ्रॉटल रिस्पॉन्स अच्छा है, पावर भी ग्रेट है, एंड एज सच आपको पावर की कमी कहीं फील नहीं होगी। पर जब आप स्पोर्ट्स मोड एंगेज करोगे, आप कार एक्चुअली काफ़ी ईगर हो जाती है आगे, थ्रॉटल काफ़ी शार्प हो जाता है इसका, एंड इसका जो स्टीयरिंग व्हील है वो भी काफ़ी अच्छा फील के साथ आ जाता है। तो अगर आप स्पोर्ट्स मोड में डाल के इसको ड्राइव करिए तो ये काफ़ी फन होने वाली है, स्पेशली you know इसका स्टीयरिंग की अच्छी फील है। आ, अगर हैंडलिंग की बात करें तो इसका सस्पेंशन एक स्टिफ सेटअप है इनहेरेंटली, एंड ऐसा नहीं है कि स्टिफ होने के कारण आपको पॉट होल्स एकदम फील होंगे कि अंदर थर्ड्स आएंगे एंड आपको अनकंफर्टेबल लगेगा बैड रोड्स पे। बीइंग अ Renault, जैसे कि डस्टर आप जानते हैं काफ़ी अच्छी राइड क्वालिटी है, वैसे ही Kiger की भी बहुत अच्छी राइड क्वालिटी है एंड ये कार बैड रोड्स काफ़ी अच्छे से ले लेती है एंड आपको एज सच ऐसा पैसेंजर्स या कोई कंप्लेन नहीं करने वाला है। और इसका बैलेंस इतना अच्छा है कि ये राइड क्वालिटी भी अच्छी देती है और साथ में साथ इसकी हैंडलिंग भी काफ़ी अच्छी है। अगेन इसका वेट भी इतना नहीं है कि ये अराउंड वन टन के होगी, तो इसका जो weight and engine and gearbox के साथ जो ये कॉम्बिनेशन है इसके साथ ये काफ़ी फन हो जाती है। तो ये थी M Y twenty twenty two Renault Kiger. अब ऑब्वियसली अगर आप देखें तो Renault ने इतने सारे चेंजेस नहीं किए कार में, और ये एक अच्छी बात है because overall as a core product Kiger एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपेटिटर है compact SUV सेगमेंट में। इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स है, इसकी राइड एंड हैंडलिंग बैलेंस काफ़ी अच्छी है और इसका जो टर्बो एंड CVT ऑप्शन है वो भी काफ़ी अच्छा और फन है ड्राइव करने के लिए, और जो वैल्यू फॉर मनी प्रोपोजिशन है वो काफ़ी अनबीटेबल है इस सेगमेंट के अंदर। आप अगर प्राइजेस की बात करें तो ये रुपीज़ 5.99 लाख और रुपीज़ 10.62 लाख एक्स शोरूम मुंबई के बीच में। आपको कैसी लगी ये 2022 की Kiger? Let us know in the comments कि ये चेंजेस अगर काफ़ी सब्सटैंशियल है या कुछ और Renault चेंज कर सकती थी, और आप अगर इसे निसान मैग्नाइट के ओवर चूज़ करेंगे। Till then, this is Faisal signing off. Rev hard and rev free.